Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 23। तो ध्यान दीजिएगा, the difference between two selling prices of a shirt at profits of 4% and 5% is rupees 6। Find C P of this shirt. तो क्या बोल रहा है कि डिफरेंस दिया हुआ है, किसमें डिफरेंस दिया हुआ है कि दो सेलिंग प्राइसेस में, एक shirt का जो दो सेलिंग प्राइसेस है उनका डिफरेंस दे दिया है कि सिक्स रुपीज है, लेकिन वो जो दो सेलिंग प्राइसेस हैं वो दो अलग-अलग Profit परसेंट पे बेचे जा रहे हैं, एक जो है 5% Profit पर और एक जो है 4% Profit पर। तो ये बताइए डिफरेंस निकालना है तो हमेशा हम जानते हैं कि डिफरेंस निकालने, निकालते हैं तो कैसे निकालते हैं, बड़े वाले में से छोटे वाले को माइनस करते हैं। तो यहाँ पर बताइए 5% पर, 5% के Profit पर यदि बेचा जाएगा तो वो सेलिंग प्राइस ज़्यादा होगा या फिर 4% वाला ज़्यादा होगा? तो बिल्कुल सोच रहे होंगे आप, सही सोच रहे होंगे, और 5% Profit पर यदि बेचा जाएगा तब सेलिंग प्राइस वाला ज़्यादा होगा। और 5% पर जब सेलिंग प्राइस निकालेंगे उसको माइनस कर देंगे यदि 4% वाले सेलिंग प्राइस से, तो हमारा डिफरेंस निकलेगा और वो आएगा सिक्स रुपीज़। ठीक है, तो हम पहले C P of the shirt मान लेते हैं। Solution, let C P of the shirt be X rupees. ठीक है, हमने मान लिया कि एक्स रुपीज जो है सीपी है shirt का। तो अब बताइए एसपी निकाल लेंगे एट 4% और SP at 5%। So SP at selling price at 4% क्या हो जाएगा? हम जानते हैं कि एसपी एट 4% क्या होगा, फॉर्मूला होता है क्या, सीपी मल्टीप्लाइड बाई 100 में क्या करते हैं, ऐड कर देते हैं Profit percent, 100 plus Profit percent whole upon 100। Formula आपको बिल्कुल याद होना चाहिए हमेशा। तो सीपी क्या है आपका, एक्स जो हमने माना है, और यहाँ पे हो जाएगा 100 प्लस Profit परसेंट कितना है, 4% प्लस 4 अपान 100, मीन्स मिल जाएगा ये, अ, 104 एक्स अपान 100, राइट। तो ये हो गया आपका एसपी एट 4%। और निकाल लेंगे SP at 5% equal to हो जाएगा सीपी, फार्मूला वही लगेगा, बस यहाँ पर Profit परसेंट में चेंज होगा। तो सीपी, अ, इंटू लिख देते हैं एक बार, और क्या दिक्कत है, तो यहाँ पे हो जाएगा Profit percent whole upon 100, यहाँ रखेंगे तो एक्स इंटू ये हो जाएगा 100 प्लस 5 अपान 100 इक्वल टू हो जाएगा ये 105 अपान 100 एक्स, ये आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि 105 अपान 100 ये ज़्यादा होगा 104 अपान 100 से, इसीलिए हम एसपी एट 5% में से माइनस करेंगे एसपी एट 4%, मतलब डिफरेंस दिया हुआ है।
तो सिंस दिया हुआ है क्या, difference, difference between two S Ps, two S Ps क्या दिया हुआ है, सिक्स रुपीज डिफरेंस दिया हुआ है। तो डिफरेंस दिया हुआ तो हम क्या करेंगे, S P at five percent में से, S P at five percent में से माइनस कर देंगे एस पी एट फोर परसेंट और यही इक्वल टू होगा सिक्स रुपीज। ठीक है, इसका मतलब कि S P at five percent कितना है, वन हंड्रेड फाइव लिख देंगे, one hundred five x upon hundred minus यहाँ पे होगा one hundred four upon hundred x equal to हो जाएगा सिक्स रुपीज। अब यहाँ पे एलसीएम ले लेंगे तो मिलेगा आपको हंड्रेड और यहाँ पे हो जाएगा one hundred five x minus हो जाएगा one hundred four x equal to six. अब यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से इधर, तो यहाँ पर माइनस करेंगे तो एक्स मिलेगा, एक्स बराबर मिल जाएगा इधर सिक्स हंड्रेड रुपीज। तो एक्स क्या आया है, C P of the shirt, यही माना थे हम लोग एक्स यहाँ पर C P of the shirt, तो हमारा आ गया C P of the shirt इतना। सो लिख सकते हैं यहाँ पर कि C P of the shirt equal to six hundred rupees. This is your first answer. Okay, अब हमें निकालना है कि the two selling prices of the shirt, तो ये जो S P at four percent है ये कितना है, दोनों सेलिंग प्राइसेस को निकालना है। तो हम यहाँ पर निकाल लेते हैं। तो सेलिंग प्राइस एट फोर परसेंट कितना आएगा, one hundred four upon hundred multiplied by six hundred, क्योंकि एक्स की वैल्यू क्या है, सिक्स हंड्रेड है, यहाँ जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा और सिक्स मल्टीप्लाई कर लेंगे यहाँ पर, तो सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर और सिक्स वन जा सिक्स, जीरो में करेंगे तो ट्वेंटी फोर ही आएगा ना, तो सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फोर आ जाएगा पहला सेलिंग प्राइस। अब निकाल लेते हैं selling price at five percent equal to हो जाएगा one hundred five upon hundred into six hundred, zero zero cancel हो जाएगा, ये हो गया कैंसिल, सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स फाइव थर्टी, तो मिल जाएगा यहाँ थर्टी और सिक्स वन सिक्स, तो सिक्स हंड्रेड थर्टी रुपीज़ मिल जाएगा। तो यही आपके दोनों आंसर हो जाएंगे। ओके, तो आपको हो सकता है, ओके ठीक है, <laughs> it's fine, thank you so much for watching.